Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही सिंपल और हेल्दी GawarFali की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बनाया जाता है। आज मैं इस GawarFali यानी ग्वार की सूखी सब्ज़ी बना के शेयर करूँगी। चलिए फिर आज की रेसिपी बनाते हैं। GawarFali ki sabji बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा किलो GawarFali लिया है। GawarFali फ्रेंच बीन यानी फरसी की तरह दिखता है, पर यह चिपटा होता है। इसे हाथ से ही तोड़ा जाता है। सबसे पहले इसके आगे और पीछे का थोड़ा हिस्सा निकाल देते हैं और इसे साइड कर लेंगे। अब इसे हाथ से ही इस तरह तोड़ लेंगे। ये देखिए, इस तरह से। इस तरह सारी ग्वार फलियों को तोड़ लेना है। अगर इसे नाइफ से कट करना चाहते हैं तो इस तरह से कट कर सकते हैं। सबसे पहले इस GawarFali का थोड़ा-थोड़ा आगे और पीछे का हिस्सा निकाल लें और फिर इसे तीन भाग में कट कर लें। इस तरह से सारे GawarFali को कट कर लिया है। अब इसे दो से तीन बार पानी से धो लेंगे और धोने के बाद इसे जालीदार बर्तन में रख लेंगे ताकि सारा पानी निकल जाए। अब इस GawarFali को उबालेंगे। इसे उबालने के लिए एक पतीले में आधा पतीला पानी लिया है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे और इस पानी को अच्छे से गर्म करेंगे या एक उबाल आने देंगे। पानी अब उबलने लग गया है। अब कटी हुई GawarFali को इसमें ऐड कर लेंगे। याद रखिए, पानी में उबलते समय पानी को ऊपर तक बर्तन में नहीं भरना है, नहीं तो पानी के छिट्टे उबलते समय अपने ऊपर आ सकते हैं। अब इसमें एक अच्छा उबाल आने देंगे। अब इसमें एक उबाल आ चुका है। इसे पाँच मिनट तक ऐसे ही उबलने देंगे ताकि ये फिफ्टी परसेंट कुक हो जाए। GawarFali हाफ कुक हो चुकी है। अब इसे ज़्यादा ओवर कुक नहीं करेंगे। इसे अगर ओवर कुक किया तो ये नरम पड़ जाएगी और टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। अब एक बर्तन के ऊपर एक बड़ी जालीदार छन्नी रखेंगे और तुरंत ही इसे छान लेंगे ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाए। जब तक GawarFali ठंडी हो रही है तब तक इस रेसिपी का मसाला तैयार करेंगे। अब एक कढ़ाई या तवे को गर्म करेंगे और उसमें आधी छोटी कटोरी सिंगदाना यानी मूंगफली ऐड करेंगे और इसे अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेना है ताकि इसके ऊपर अच्छा सा कलर भी आ जाए और कच्चापन निकल जाए। इसलिए इसे लो टू मीडियम आंच पे ही ड्राई रोस्ट करेंगे। अगर तेज़ आंच पे किया तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। अभी अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, इनके ऊपर अच्छा सा कलर भी आ गया और इनके छिलके भी निकलने लग गए हैं। इस मूंगफली को चौड़े प्लेट या थाली में निकाल के ठंडा कर लेंगे। अब उसी कढ़ाई को फिर से गर्म करेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल ऐड करेंगे। तेल जब गर्म हो जाए अब इसमें एक मीडियम साइज़ का आलू ऐड करेंगे, जिसके छिलके निकालने के बाद इस तरह से बारीक लंबा कट कर लेना है। इन आलूओं को इस तेल में फ्राई कर लेंगे ताकि फ्राई करने के बाद इनके ऊपर भी अच्छा सा कलर आ जाए और ये भी हाफ कुक हो जाए। आलू अब अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इनके ऊपर अच्छा सा कलर भी आ गया है। अब इन फ्राई किए हुए आलूओं को भी निकाल लेंगे। जिस तेल में आलू को फ्राई किया था उसी गर्म तेल में आधा छोटा चम्मच राई ऐड करेंगे। राई जब अच्छे से क्रैकल हो जाए अब इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच से भी कम हींग डालेंगे। अब दोनों को तेल में पकने देंगे। अब इसमें मीडियम साइज का बारीक लंबा कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और इसे तेल में फ्राई कर लेना है। अब इसमें एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे भी प्याज में कर लेंगे अच्छे से मिक्स।
प्याज जब हल्के नरम पड़ जाए, अब इसमें दो छोटे चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट ऐड करेंगे। इससे सब्ज़ी का टेक्सचर काफ़ी अच्छा आता है। डेसिकेटेड कोकोनट की जगह पे सूखे नारियल को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं और इन्हें तेल में तब तक फ्राई करना है जब तक इनका कलर हल्का ब्राउन ना हो जाए। अब ये ड्राई रोस्ट की हुई मूंगफली थोड़ी ठंडी हो गई है। अब दोनों हाथों से रगड़ते हुए इसका पूरा बाहर का छिलका निकाल लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस करके ऑल प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी बनाई हुई नई नई रेसिपी की अपडेट्स आपको मिलती रहे। इस तरह से इसके सारे छिलके अलग हो जाते हैं। मूंगफली के छिलके निकालने के बाद इनके छिलके अलग कर लेंगे और इन्हें ईमानदस्ता में दरदरा कूट लेंगे। अब ये मसाला हल्का ब्राउन हो चुका है। अब गैस की फ्लेम लो करेंगे और इसमें थोड़े सूखे पाउडर मसाला ऐड करेंगे। इसके लिए इसमें एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इन मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेना है। इन पाउडर मसालों को भूनते समय गैस की फ्लेम लो होनी चाहिए ताकि ये सारे मसाले जले नहीं और अच्छे से भुन जाएँ। मसाले भुन जाने के बाद उबाल के और छान के रखे हुई ग्वार फली ऐड करेंगे और फ्राई किए हुए आलू भी ऐड कर लेंगे और मसाले में इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इन्हें दो मिनट तक हाई फ्लेम पे इसी तरह मिक्स करके भून लेंगे। अब इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक ग्वार फली को उबालते समय भी ऐड किया था, इसलिए नमक कम डालना है। अब नमक को भी इसमें अच्छे से कर लेंगे मिक्स। सब्जी को अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम लो करेंगे और पाँच मिनट तक सब्जी को बिना ढक्कन रखे हुए पका लेंगे। अब इसमें कूटा हुआ सिंगदाना यानी मूंगफली ऐड करेंगे और इसे भी सब्जी में मिक्स कर लेंगे। इसे इस तरह कूट के डालने से सब्जी में अच्छा सा क्रंच आता है, जिससे इस सब्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। और फिर से इसे हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पका लें ताकि सब्जी अच्छे से कुक हो जाए और ड्राई भी हो जाए। अभी सब्जी अच्छे से पक गई है, ड्राई भी हो गई है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया ऐड करेंगे और सब्जी में इसे भी कर लेंगे अच्छे से मिक्स और गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। गवार की टेस्टी और हेल्दी सब्जी झटपट बन के तैयार है। अब इसकी प्लेटिंग करेंगे। इसे गर्मा गर्म सर्व करें। इसे रोटी, पराठा, चपाती, राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये सबके साथ ही बहुत टेस्टी लगती है। मेरी आज की रेसिपी का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी बनाई हुई आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और आप भी इस रेसिपी को इस तरीके से बनाएँ और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें।